हेले स्ट्रेंट्स कुमारी स्टेडी सरकल में आप सब का श्वागत है कैसे यो आप लोग असा करता हूँ सब अच्छे होंगे आज हम लोग 36 गर सहकारितर विभाग फरती पैच्छा 2023 को आगे बढ़ाते हुए आज का वीडियो का टापिक होगा कारेसिल पूंजी जो बच्छे मुझसे अभी भी जूड़ रहे हैं उनको बता देना चाहता हूँ मैं आप लोग के लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ अगर आप मेरा पुराना वीडियो देखना चाहते है तो मैं प्लेइलिस्ट में जाएए जहां पर सहकरिता विभाग भुला प्लेइलिस्ट दबा कर सारे चीज़ को आप सारे वीडियो को देख सकते हैं तो पहला कुस्चन्स हम यहाँ पर लेते हैं निमलिखित में से एक कारेसिल पूंजी की रूप में माना जाता है रूपाय पैसे मसीने भवन या उपकरन सही आंसर यह आएगा रूपाय पैसे कारेसिल पूंजी क्या होते है कोई भी ब्यवसाय को चलाने के लिए आप उसमें जो कम से कम पैसा आप रखते हो ताकि वो दिन चरिया चलता रहे उसी को हम लोग कारेसिल पूंजी कहते हैं ऐसे समझ लीजिए कि मैं एक किराय का मकान लिया हूँ और कोई ब्यासाई चाल लूगे तो धराक से आपका ब्यासाई नहीं चलेगा या फटा फट आपका ब्यासाई चलने लगा हो सकता है कि पहले मैंने आपका किराय ही नहीं उठे तो किराय का पैसा आपके पास होना चाहिए हो सकता है कि आपके पास माल जो बिग गया लेकिन कुछ माल की और जवरत है तो उसको कुछ पैसे चाहिए ताकि मैं माल से जाकर रखूं तो ऐसे ही जो पैसी के जवरत होती है उसे ही हम लोग कारेशिल पूंजी कहते हैं किसी ब्योसाय को चलाने के लिए हाथ में आपके पास जो पैसा होता है सही अंसर आपका उपरोग सभी आएगा क्योंकि नगत तो आपके पास होनी ही चाहिए देनदार से पैसा जो मिलता हो भी आपके पास होनी चाहिए कोस्चन्स हमारे सामने आता है मूल वरतमान देनदारियां खालिस्थान है दे खाते और दे बिल बेंक ओवरड्रॉप बकाया ब्याय या उपरोग सभी सही answer D आएगा उप्रोक सभी क्योंकि देनदारिया बोला तो दे खाते तो आएगा ही bank overdropped आएगा ही और बकाया बया तो आएगा ही तो उप्रोक सभी इसमें आएगा questions हमारे सामने आता है कारिसील पूंजी के दो अबधाने सकल और खलिस्थान क्या होगा सकल मैं आपको बता देने कुशिस करूँगा कि सकल जो होता है ये वाला जो होगा सकल क्या होगा तो बैपार की संपूर्ण चालू संपत्यों के योग से है जैसे आपने कोई भी नेट मने इसके अंतरगत सब चाहिद होता आपके पास जितना नगद है तो नगद को भी आप सामिल कर लीजिए इस सकल में आ जाएगा वलकि नेट की अगर बात किया जाए तो चालू संपत्य में से चालू दाईत को माइनस करना पड़ा तमने दाईत क्या हो जाएगा जितने पास आप बस चालू संपत्य है उसमें से देंदारी को माइनस कर देने पर जो बचेगा वो नेट अर्थात सुद्ध बचेगा कोश्चन्स हमारे सामने यहाँ पर आता है कारिसिल पुंजी को खालिस्थान पुंजी के रूप में भी जाना जाता है बरतमान संपत्ति संचालन प्रच्छेपण या संचालन राजधानी इसमें से आपको बताना पड़ेगा सही आंसर भी आएगा संचालन क्योंकि संचालित करने के लिए मने धन्दे को मेरे ब्योसाय को संचालित करने के लिए जो पुंजी चाहिए वही हमारा चालू पुंजी है तो कारिसिल पुंजी यह संचालन आजाएगा आंसर इसमें Next question हमारे सामनी यहां पर आता है, खालिस्थान कारिसिल पूंजी का तात्पर मौझूदा परिसंपत्यों में फर्म में निवेशते हैं, सुन, नेट, सकल या विशिष्ट, आपने समझ किया हो गए कि यहां पर आंसर C आएगा सकल, क्योंकि इसमें जितनी भी आपके चलाने के लिए जवरत है, चाहे वो देंदारिया हो, चाहे आपको उस नगद हो, तो हम उसको सकल कहते हैं, ऐसे questions आपके सामनी यहां पर आएगा, कि बित में कारिसिल पूंजी का अर्थ खालिस्थान संपत्ती के समान है, लहर, निश्चित, कुल, उप्रोक सभी, तो निश्चित त आपको कम से कम आपके पास पूंजी होनी चाहिए, तो आंसर यहां पर आता है, कि कारिसिल पूंजी के गरणा खालिस्थान के रूप में के जाती है, मूल चालू परिसंपत्यों, मूल चालू देंदारिया घटाई जाती है, बरतमान परिसंपत्यों से बरतमान देंदारिया घटाई जाएगे, तरल संपत्यों से चालू देंदारिया घटाई जाएगे, तो आठमा का सही जो उत्तर आएगा, भी आएगा, बरतमान परिसंप से बरतमान देनदारियां घटाई जाएगे कुस्चन्स हमारे सामने यहाँ पर आता है कि खालिस्थान कारिसील पूंजी बरतमान परिसंपतियों और बरतमान देनदारियों के बीच के अंतर को संदर्भित करती हैं वैसे मैंने समझा दिया था शुन, नेट, सकल ये बिशेच देखो खालिस्थान कारिसील पूंजी बरतमान परिसंपतियों से बरतमान देनदारियों के अंतर मैंने माइनस करूंगा तो आपका नेट आ जाएगा तो नौमा का आंसर भी आ जाएगा नेट अर्था सुद्ध बन जाएगा कुश्चन्स हमारे सामने यहाँ पर आरता है कि एक खालिस्थान सुद्ध कारिसील पूंजी तब उत्पन होगी जब बरतमान परिसंपतियों बरतमान देनदारियों से अधिक होगी अथाथ आपके पास परिसंपतियों जादा हो नगत जादा हो और देनदारियों कम हो ज़्ञादा है और देनदारिया आपकी कम है ठीक उसी प्रकार खालि स्थान सुद्ध कारिसील पूंजी तब होती है जब बरतमान देनदारिया बरतमान पर परशंपतियों से अधिक होती है जस निगेटी हो गया जार देनदारिया अधिक है आपको और स порसंपति traum मात में आपके पास कम है तो वो आपका भी आजाएगा अथा नाकारात्मकात्ता का बूद कराएगी कोस्चन से आपके सामने हैं खालिस्थान उन निधियों को संदर्भित करता है जो एक संगठन के पास अपने द्यानिक कारियों के बित पोर्षन के लिए होना चाहिए बरकरार रखी गई कमाई अचल पूंजी कारिस्थिल पूंजी उप्रोप्त सभी तो यहाँ पर बार्वा का जो अंसर आएगा C आएगा कारिस्थिल पूंजी कुश्चन्स हमारे सामने यहाँ पर आता है चालू परिसंपत्यों में निवेश खालिस्थान होना चाहिए बस परियाप अधिक कम या अधिकता पर पर चालू परिसंपत्यों में निवेश कहा है बस परियापत होना चाहिए इसी को हम कारेसिल पुझी कहते हैं यहां पर 13 का जो अंसर आपका आएगा A होना चाहिए QuesNs हमारे सामने यहां पर आएगा कि खालिस्थान के अधार पर कारिस्टिल पूंजी को शकल कारिस्टिल पूंजी और सुद्ध कारिस्टिल पूंजी के रुप में बर्गी करित किया गया है संप्रत्य, समय, भविस या काम इसमें से आपको बताना है सही अंसर ए आएगा संप्रत्य अब बहुत लोग कन्फ्यूज हो गए संप्रत्य होता क्या है संप्रत्य अर्था विचार धारा एक किमा दिमाग बठा लेना संप्रत्य अर्था क्या होगा विचार धारा के अधार पर जो बांटा गया है वो बांटा गया है सकल और नेट अर्था सुद्ध उसी प्रकारे कारिसिल पूंजी चक्र की गर्णा के लिए खालिस्थान विधी का उपयोग नहीं किया जाता है परिच्छन और त्रिटी बिधी, प्रती गमन, विशलेस्ण बिधी, विक्री बिधी का प्रती सत संचालन चक्र दिश्टिकून कुस्चिन्स आपके सामने यहाँ पर है खालिस्थान के अधार पर कारिसिल पूंजी को इस प्रकार बर्गिक्रित किया जा सकता है इस्थाई या निश्चित कारिसिल पूंजी, आइस्थाई या परिवर्तन सिल कारिपूंजी, संप्रत्य, अर्थात्विचारधारा, श्रमय, भविस्त या काम इसमें से आपको बताना है, सही आंसर इसका भी आएगा समय के अधार पर, समय के अधार पर इस्थाई हो सकती है और आइस्थाई हो सकती है, इसको मैं एक ओर भागों में बटाए जिता आवस्था, मैंने आवस्था अधार पर भी हम इसको बांट सकते हैं, मैंने इसी क्षियां आपया पस्ताइब मोस्दप्रै 그래도 है को यह हो जाना है至्या कंई हो जाएकर बाता शचा एपको करश 걸로 I turn परिवड़न से कारे पूंजी, quizions हमारे सामने यहाँ पर आता है, कि संचालन चक्रों को खाली स्थान भी कहा जाता है, कारे चक्र, बयपार चक्र, बरतमान परिसंपत्ति चक्र या कारे सिल पूंजी चक्र, इसमें से आपको बताना है, सही answer D आएगा, कारे सिल पूंजी चक् लाश्ट कोश्चन्स हमारे सामने यहाँ पर आता है कारेसिल पूंजी की गर्णा के लिए इनमें से कौन सा सुत्र सही है कारेसिल पूंजी बरावा बरतमान संपत्या माइनस बरतमान देंदारिया कारेसिल पूंजी बरावा बरतमान संपत्या प्लस बरतमान देंदारिया कार सिल पूंजी पर आप बरतमान परिसंपतियां माइनस बरतमान देन दारिया ए आए का हाह आपनों का बहुत कम समय बचा है इसको देखते हुए यहाँ पर आप मेरी डिस्क्रीप्षन आपका पीडिया पडूत कर सकते हैं क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है आसा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो बाच काने के लिए धन्यबाद थेंक्यू पेरी मच